हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन के जितने भी वीडियोस है आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, सारे वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उनको अच्छी तरीके से स्टडी कर लेना। फर्स्ट टाइम विजिट के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना and free stock market classes इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स के बारे में हम लोग को यहाँ पे जानना है। तो चलिए एक एक स्टॉक को यहाँ पे पकड़ लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे HAPPIEST MINDS टेक्नोलॉजीज़ के बारे में। बहुत ज़्यादा सवाल यहाँ पे पूछे जा रहे हैं कि यहाँ पे तेज़ी कब आएगी। तो दोस्तों ऑलरेडी ये तेज़ी में ही है, पाँच दिन में भी तीन परसेंट के रिटर्न दे रहा है एंड वो भी आप सभी लोगों को पता है कितने सारे रिटर्न्स देने के बाद एक महीने में साढ़े छः परसेंट, छः महीने की बात करें तो वन सेवेंटी फाइव परसेंट के आसपास, एक साल की अगर मैं बात करूँ तो तीन सौ परसेंट। दोस्तों इतना रिटर्न होने के बाद यूजुअली स्टॉक्स में गिरावट होती है। सो अभी तक ऐसा नहीं हुआ है। इनफैक्ट मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा बहुत ही लकी बात है ये कि यहाँ पे बहुत बड़ा करेक्शन अभी तक तो नहीं है। हाँ, पूरा बाजार में आ जाता है तो एक नॉर्मल सी बात रहती है। सो ये हम लोग को पॉइंट यहाँ पे समझ में आता है कि इतने टॉप लेवल पे भी जिन लोगों ने भी माल खरीद के रखा है वो ज़बरदस्त यहाँ पे होल्ड करके यहाँ पे बैठे हुए हैं। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं आईटी सेक्टर से जुड़ा हुआ स्टॉक है, मिड कैप स्टॉक था हम लोगों ने जब यहाँ पे देखा था, अभी तो ये लार्ज कैप यहाँ पे बन चुका है। सो कमाल का स्टॉक है, कंटिन्यू कर सकते हैं। एंड देखिए कंटिन्यू करना मतलब मैं लॉन्ग टर्म की बात कर रहा हूँ, हो सकता है नीचे भी आ जाए, ऐसे हम लोगों ने कितने सारे स्टॉक्स यहाँ पे देखे हैं। सो नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें TRIDENT, यस TRIDENT से रिलेटेड सवाल यहाँ पे पूछे जाते हैं कि यहाँ पे नेक्स्ट बाइंग हम लोगों ने कब करनी चाहिए। तो मैं ऑलरेडी आप लोगों को लॉजिकल आंसर दे चुका हूँ क्वार्टर टू के रिजल्ट्स देखने के बाद। यस, अभी क्वार्टर टू के नंबर आ ही जाएंगे। अभी कौन सा है, अप्रैल मई जून, उसके बाद जुलाई अगस्त सितंबर, दैट्स इट. सितंबर के बाद क्वार्टर टू के नंबर आ जाएंगे, तब डिसीजन आप लोग ले सकते हो। पुरानी होल्डिंग है उसको कंटिन्यू चाहो तो कर सकते हो, क्योंकि कंपनी के क्यू वन के नंबर बहुत शानदार थे। एंड प्लस अभी हम लोगों ने पी एल एस स्कीम भी यहाँ पे देखी, टेक्सटाइल से रिलेटेड मंजूर भी हो चुकी है लगभग साढ़े दस हज़ार करोड़ के आसपास। एंड ये तो टेक्सटाइल से ही वाला स्टॉक है TRIDENT, तो ऑब्वियसली इसको यहाँ पे फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। जब तक कंपनी के नंबर ख़राब नहीं होते हैं इंडिविजुअल बेसिस के ऊपर, पूरे सेक्टर के हो गए तो एक बार चीज़ें चल जाती है, बट इंडिविजुअल बेसिस के ऊपर ख़राब हो जाती है चीज़ें तो हम लोग उस स्टॉक को प्रॉफिट बुक के ओर से यहाँ पे देख सकते हैं। अभी तक के परफॉर्मेंस की बात करें, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, जो कि हम लोग कह भी सकते हैं तीन का स्टॉक ट्वेंटी फोर का यहाँ पे हो चुका है। एक साल में ही लगभग ढाई सौ परसेंट से से भी ज़्यादा के रिटर्न यहाँ पे हम लोग को मिल चुके हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, ऑब्वियसली TRIDENT को चाहो तो कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे TATA POWER के बारे में। सो दोस्तों TATA POWER भी देखा गया तो बहुत ही लॉन्ग टर्म के लिए एक बढ़िया स्टॉक है। हालांकि बढ़िया स्टॉक है, इसका अर्थ ये नहीं कि बहुत ज़्यादा क्वांटिटी उठा लेना, क्योंकि प्राइस छोटा है तो ज़्यादा क्वांटिटी मिलेंगे, ऐसा नहीं। स्लोली स्लोली हम लोग को आगे बढ़ना है। बहुत सारे खराब क्वार्टर के नंबर के बाद इस वक्त कंपनी के क्वार्टर वन के नंबर बहुत ही अच्छे मुझे यहाँ पे लगे थे एंड उसके बाद से अभी तक कंपनी ने अच्छा परफॉर्मेंस ही दिखाया है। पिछले छः महीने में अगर हम लोग बात करें तो थर्टी फाइव परसेंट के रिटर्न एंड एक साल की बात करें तो डेढ़ सौ परसेंट के रिटर्न। TATA POWER में अगर आप लोग शॉर्ट टर्म के लिए आते हो तो मैं इतना ही कहना चाहूँगा मत आइए। शॉर्ट टर्म में यहाँ पे कुछ भी नहीं है, खास करके इस कंपनी में जो भी हम लोगों को बदलाव देखने को मिल रहे हैं, बदलाव मतलब अगर मैं मैक्सिमम चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो ये देख सकते हो आप लोग, लगभग 12 साल की ये गिरावट थी और ये यहाँ पे अभी वी शेप रिकवरी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। उसके पीछे के कारण है दो खबरें, एक है इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड एंड सेकंड है रिन्यूएबल एनर्जी की बात करें, ग्रीन एनर्जी की अगर हम लोग बात करें, सोलार की बात करें, तो इससे रिलेटेड जो खबरें आती है वो इस कंपनी को यहाँ पे एक टर्न अराउंड यहाँ पे करवा सकती है। क्योंकि अभी भी जो भी खबरें आ रही है वो पावर से रिलेटेड कौन सी है, यही खबरें, इलेक्ट्रिक व्हीकल के कोई चार्जेस की बात करें या फिर रूफटॉप की अभी हम लोग यहाँ पे बात की थी, सो ऐसी खबरें रिन्यूएबल एनर्जी की बात करें, यही खबरें TATA POWER में जोश यहाँ पे भर रही है। सो डेफिनेटली इस कंपनी में अगर आप निवेश करते हो तो बहुत ही लंबा खेलना पड़ेगा, एक दो साल में ज़्यादा कुछ मिलेगा नहीं, मिलेगा नहीं मतलब ठीक है हंड्रेड दो टू हंड्रेड परसेंट, बट और भी अगर आप लोग लंबा होल्ड करते हो तो बहुत ही ज़बरदस्त तेज़ी इस स्टॉक में यहाँ पे आ सकती है। देन बात करेंगे WIPRO में, तो बहुत ही कमाल का स्टॉक है। बहुत बार मैं इससे रिलेटेड वीडियो बना चुका हूँ, मुझे नहीं पता कि बहुत से लोग इतने ज़्यादा प्रेशर में क्यों आ जाते हैं। कमाल का स्टॉक है दोस्तों, ये कोई आज की कंपनी नहीं, कितने साल हो गए इस कंपनी को, पुरानी कंपनी, बहुत अच्छी कंपनी, कंपनी का परफॉर्मेंस भी बढ़िया है। क्वार्टर वन के रिजल्ट शायद से आप भूल गए होंगे, मैं नहीं भुलाऊंगा, मैंने जैसे आपको टाइटल भी रखा था 75 साल में आज तक ऐसा क्वार्टर वन नहीं देखने को मिला जो कि WIPRO ने यहाँ पे पेश किया था। उसके बाद आप लोग देख लेना यहाँ पे कंपनी बहुत अच्छ-, अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दे चुकी है। हालांकि ये छः महीने के रिटर्न है, बट 60% WIPRO में भी 6 मंथ में मिलना एक नेक्स्ट लेवल का अजूबा ही है, हम लोग ऐसा यहाँ पे बोल सकते हैं। सो कंपनी बहुत बढ़िया है, आप में पेशेंस होना चाहिए। देखो कंपनी का बिजनेस कोई ख़राब नहीं हुआ है, इतने सारे कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पे इनको यहाँ पे मिलते ही जा रहे हैं, तो ज़रूर आप लोग कंटिन्यू यहाँ पे कर सकते हो। देन बात करेंगे IRCTC के बारे में, तो बहुत ही बढ़िया स्टॉक है, आप देख सकते हो अप्स एंड डाउन्स यहाँ पे चलते रह रहे। अभी फिलहाल यहाँ पे ढाई परसेंट की तेज़ी हम लोग को देखने को मिल रही है। थोड़ी सी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, रुकावट कल दो एक दो दिन में देखने को मिली थी, 5 दिन में भी 15% है, एक साल की बात करें तो 175% एंड अभी यहाँ पे हम लोगों को पता है यहाँ पे 29 सितंबर if I am not wrong तब कंपनी के यहाँ पे general meeting, annual general meeting रहने वाले, उसके बाद स्प्लिट का भी डेट सामने आ जाएगा, तो उसके बाद ये सस्ता हो जाएगा, तो और भी रिटेल इन्वेस्टर की भीड़ यहाँ पे आ सकती है, तो फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। सो लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे भी आप लोग चाहो तो कंटिन्यू कर सकते हो। बहुत बढ़िया स्टॉक है, कंपनी का बिजनेस बहुत बढ़िया है, डेट फ्री कंपनी है, सरकार बैक कंपनी, सरकार से जुड़ी हुई कंपनी है। सो एज सच कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं। हाँ, सिर्फ एक ही आपका, अ, यहाँ पे सरदर्द हो सकता है कि ये कंपनी क्या हो जाएगी, इतने रिटर्न देने के बाद एक साइडवेज पैटर्न चल सकता है। इसके पहले भी हम लोगों ने लगभग 8 से 9 मंथ यहाँ पे बिना किसी रिटर्न के इस स्टॉक को होल्ड किया था, बट फाइनली वो पे ऑफ हो चुका है। इतनी ज़बरदस्त रैली के बाद हमें अच्छा खासा रिटर्न मिल चुका है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, यहाँ पे आज के दिन का सितारा आप सभी लोगों को पता है ITC, इतनी भयंकर तेज़ी देखने को मिल रही है। सो सर तेज़ी के पीछे की रीज़न क्या है, डी मर्जर से रिलेटेड लेके दोस्तों, तो ऐसा कोई अभी ऑफिशियली खबर है ऐसा कुछ भी यहाँ पे आया हुआ नहीं है। हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे एक ज़बरदस्त तेज़ी तो देखने को यहाँ पे मिल रही है।
तो दोस्तों यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई यहाँ पे मैं बात करूँ तो वो है दोस्तों कल का दिन। यस, इसके पहले भी ITC ने ऐसे एक दो बार, मतलब ये तो पूरा मतलब बहुत समय के बाद का रिकॉर्ड है कि इतना तेज़ी उन्होंने दिखाया है, बट कल का दिन भी देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर कल भी ITC इसी तरीके का तेज़ी दिखाता है तो हम लोग कह सकते हैं कि ये बहुत अच्छा खासा ऊपर जाते हुए देखने को मिल जाएगा। एक टर्म तो आप लोगों ने सुना होगा इंट्रिंसिक वैल्यू करके। यस, ये एक केवल एक ही ऐसा स्टॉक है जो कि इतना फंडामेंटली स्ट्रांग है एंड इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे, इसका इंट्रिंसिक वैल्यू भी समवेयर अराउंड ढाई सौ के ऊपर है। सो, यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं बिजनेस इनका अच्छा है, बट सिगारेट वाला बिजनेस आप सभी लोगों को पता है, वो ई सी जी नॉर्म्स के, ई एस जी नॉर्म्स के यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, वो फॉरेन इन्वेस्टर के एग्जिट की बात करें, सरकार का प्रेशर की बात करें, तो वो ऐसे लटकते हुए तलवारें अभी भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो, कल के दिन के हिसाब से अगर हम लोग बात करें, ITC मतलब सबसे ज़्यादा फोकस में रहने वाला स्टॉक यहाँ पे रह सकता है अगर ये तेज़ी कंटिन्यू यहाँ पे रही, क्योंकि यूजुअली हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया है एक साइडवेज पैटर्न देखने को मिला है, ऐसी गिरावट देखने को नहीं मिल रही है, तो शायद से कल का दिन भी यहाँ पे पॉजिटिव ITC के लिए यहाँ पे रह सकता है। अगर कल भी अगर ITC अच्छा खासा जंप दिखाता है तो यहाँ पे ऐसा लगता है कि बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर, आप सभी लोगों को पता है, इमोशंस में आके निवेश कर लेते हैं, एंड वैसे भी बहुत सारे न्यूज़ चैनल भी रिकमेंडेशन देना शुरू कर देते हैं, तो बहुत बड़ी बाइंग भी यहाँ पे हो सकती है। आज के वॉल्यूम्स भी ITC में बहुत ही मतलब कमाल के थे यहाँ पे, जो कि हम लोग कह सकते हैं इसी के बदौलत ये स्टॉक साढ़े छः परसेंट से ज़्यादा तेज़ यहाँ पे हो चुका है। क्या इन्वेस्टमेंट यहाँ पे करनी चाहिए? मैं अगेन कह रहा हूँ, जल्दबाजी कभी भी नहीं करनी चाहिए। आज तेज़ी आ गई तो चलो इन्वेस्टमेंट कर लेते, कल गिर गया तो ये स्टॉक बर्बाद हो गया, ऐसी कभी नहीं होती है। कंपनी का बिजनेस आप लोगों ने देख के ही डिसीजन यहाँ पे लेना चाहिए। ITC लेना है आप लोगों ने तो मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा और ऊपर यहाँ पे अगर जाता है, आपको पिक्चर क्लियर होनी चाहिए, राइट। एक बार तेज़ी आ गई देन वापस अगर 200 पे आ गया, क्योंकि ऐसा बहुत बार यहाँ पे देखा जा चुका है, तो जल्दबाजी मत करना, इतना मैं कह सकता हूँ। क्या फ़र्क पड़ता है अगर 300 पे भी खरीद लिया, अगर वो 300 से अगर 500 नहीं जा सकता है तो फिर मतलब ही नहीं है अभी खरीद के बाद में। तो इतना ही कहना चाहूँगा, थोड़ा सा आप लोग आराम से यहाँ पे रह लेना, क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में पूछ रहे थे सर क्या एक बड़ा अमाउंट लगा दिया ITC में, तो इतनी जल्दबाजी नहीं करनी, कंपनी खराब नहीं है बट कंपनी में इन्वेस्टमेंट नहीं आ रहा है, वो हम लोगों ने यहाँ पे फिलहाल यहाँ पे देख लिया, खास करके इंस्टीट्यूशंस के हिसाब से। सो ज़रूर यहाँ पे कल के दिन के हिसाब से हम लोगों ने ITC को यहाँ पे फोकस में रखना है, जल्दबाजी मत करना, इतना मैं आप लोगों को कह सकता हूँ। देन दोस्तों यहाँ पे आप सभी लोगों को पता है चीप शॉर्टेजेस का जो झटका है वो हर किसी को यहाँ पे लग चुका है, चाहे वो यहाँ पे टेलीकॉम कंपनी से रिलेटेड अगर मैं बात करूँ, टेलीकॉम तो नहीं बोलना चाहिए, स्मार्टफोन से रिलेटेड, तो रिलायंस को भी लगा है, डिक्सॉन को भी लगा है, बहुत सारे ऑटो सेक्टर वाली कंपनियों को भी लगा है। एंड दोस्तों मैं बताना चाहूँगा सेमीकंडक्टर चिप का जो मैन्युफैक्चरिंग है वो ज़्यादातर करके हम लोगों को बाहर से आते हुए देखने को मिलता है। चीन में होता है, ताइवान में हम लोग को इसका प्रोडक्शन देखने को मिलता है, कोरिया में देखने को मिलता है। सो एज सच कोई इंडियन मार्केट की अगर हम लोग बात करें, ऐसी बहुत बड़ी कंपनी हम लोग को चीप मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस करते हुए देखने को यहाँ पे नहीं मिल रही है। एंड इससे रिलेटेड अगर कोई पहला कदम उठा सकता है तो दोस्तों टाटा मोटर। यस, टाटा मोटर ने यहाँ पे बीच में भी ऐलान, ऐलान मतलब यहाँ पे बातें की थी कि वो सोच रहे हैं यहाँ पे कि क्या कर सकते हैं, चीप मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड यहाँ पे बिजनेस उनका स्टार्ट कर सकते हैं। बट सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है दोस्तों कि चीप मैन्युफैक्चरिंग की बात करें, उसका जो कैपिटल रहता है दोस्तों वो बहुत बड़ा कैपिटल रहता है, बहुत मतलब बहुत ही ज़्यादा कैपिटल।
तो इसीलिए ये मतलब ये बिजनेस ऐसा नहीं है कि कल जाके डिसाइड कर लिया और शुरू हो गए, बट इससे रिलेटेड अगर पहली कोई पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पे आ चुके है तो वो TATA MOTORS ही आ चुके कि यहाँ पे वो विचार कर रहे हैं कि चिप शॉर्टेजेस का ये जो बातें वो भविष्य में भी हो सकते हैं। तो दूसरों के ऊपर डिपेंड रहने से अच्छा है हम लोग खुद ही चिप से रिलेटेड जो मैन्युफैक्चरिंग वो यहाँ पे स्टार्ट कर देंगे। तो इससे रिलेटेड अगर कोई खबर आ जाती है तो टाटा मोटर में गजब की तेज़ी हम लोग को देखने को मिल सकती है। तो इसीलिए आप लोगों ने इसके ऊपर भी फोकस यहाँ पे रखना है। देन चिप शॉर्टेजेस से रिलेटेड ही अगर हम लोग बात करें तो दोस्तों बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं सर क्या MOTHERSON SUMI चिप्स बनाती है? तो नहीं दोस्तों, जो न्यूज़ आप लोगों को बताई जा रही है, जो आप कमेंट सेक्शन में कर रहे हो वो शायद से अफवाह रहेगी। MOTHERSON SUMI कोई भी चिप का मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पे नहीं करता है, बिल्कुल भी नहीं करता है। ये खुद उन कंपनी के जो चेयरमैन है उन्होंने ही इस बात का जिक्र यहाँ पे किया था। इंटरव्यू भी मैंने कवर किया था, आप सभी लोगों को पता है। यहाँ पे MOTHERSON SUMI ने कहा था कि आने वाले 3 से 5 साल का उनका टारगेट क्या है, तभी भी उनको ये सवाल पूछा गया था आप इतने सारे ऑटो के कंपोनेंट्स तो बनाते हो, क्या आप चीप सेगमेंट में एंटर करना चाहते हो? सो उन्होंने भी यही सवाल का जवाब दिया था कि करना तो चाहते हैं बट कैपिटल, यस पैसा बहुत ज़्यादा लगता है, इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा लगता है। कितना लगता है? MOTHERSON SUMI का अभी का जो जितना भी रेवेन्यू है ना दोस्तों, वो पूरा का पूरा 100% उतरना पड़ेगा उस बिजनेस के लिए। पूरे साल की मैं बात कर रहा हूँ, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कितना हेवी इन्वेस्टमेंट लगता है। सो टाटा ग्रुप की अगर मैं बात करूँ, बहुत बड़ा ग्रुप है, शायद से वो कर सकते हैं, उनके पास बहुत ज़्यादा पैसा भी रहता है, फंड रेज भी वो कर सकते हैं। MOTHERSON SUMI से रिलेटेड ये जो खबरें यहाँ पे आ रही है कि चिप से रिलेटेड मैन्युफैक्चरिंग, तो ये अफवाह है, इतना ही मैं आप लोगों को यहाँ पे कह सकता हूँ। कंपनी बहुत बढ़िया है, कल के दिन हम लोगों ने देखा है पीएलआई स्कीम से रिलेटेड न्यूज़ भी, सो फ्यूचर में ज़रूर इस कंपनी को फ़ायदा यहाँ पे ज़रूर मिलेगा। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो यस, बहुत सारे लोग यहाँ पे परेशान हो चुके हैं। LAXMI ORGANIC फाइनली ये स्टॉक की जो रैली थी, इतनी लंबी रैली ये चली है, बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतना तेज़ भागेगा करके। एक महीने की भी बात करें तो 53%, छः महीने की बात करें तो 250% के आसपास के रिटर्न्स यहाँ पे बन चुके हैं। जब भी इस कंपनी से रिलेटेड मैंने वीडियो बनाया, एक पॉइंट मैंने हमेशा आप लोगों को बताया कि जिस तरीके से अपर सर्किट एंजॉय कर रहे हो, प्रिपेयर रहना कि यहाँ पे जो गिरावट रहेगी वो कोई एक दो एक दो परसेंट की नहीं रहेगी, वो लोअर सर्किट में ही यहाँ पे रहने वाली है। सो ये जो गिरावट है दोस्तों ये और भी यहाँ पे कंटिन्यू हो सकती है, क्योंकि इतने सारे अपर सर्किट लग चुके हैं, तो ये थोड़ा बहुत यहाँ पे नीचे भी आ जाएगा। तो यहाँ पे जो पैनिक वाला माहौल है जो पूछे जा रहे हैं कि क्या करें सर यहाँ पे, तो ऑब्वियसली यहाँ पे आप चाहो तो कंटिन्यू कर सकते। देखिए लॉन्ग टर्म के लिए ये कंपनी बढ़िया है, अगर मैं केमिकल की अगर खास करके यहाँ पे बात करूँ तो। एंड ये जो कंपनी की रैली थी वो क्वार्टर वन के नंबर्स बहुत शानदार थे, उसके हिसाब से थी। येस, ये जो इतनी बड़ी रैली है उतना एक्सपेक्ट यहाँ पे नहीं किया था, बट अगेन कह रहा हूँ कंपनी का बिजनेस कोई खराब नहीं है यहाँ पे, ये अपर सर्किट लोअर सर्किट चलता रहेगा। एफएल इंडिया में भी हम लोगों ने देखा था, इंडिया मार्ट में भी देखा था। अब ये स्टॉक थोड़ा सा यहाँ पे क्या हो जाएगा, रुक जाएगा, एंड वो रुकना भी चाहिए इतना तेज़ भागने के बाद। अभी क्या हो जाएगा, वो थोड़ा कंसोलिडेशन फेज में यहाँ पे आ सकता है। सो लोअर सर्किट शायद से यहाँ पे कंटिन्यू भी हम लोग को कुछ दिनों तक यहाँ पे देखने को मिलेंगे, क्योंकि इतने लगातार अपर सर्किट एंड कुछ ज़्यादा ही हद से ज़्यादा रिटर्न्स अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे 200% से भी ज़्यादा के रिटर्न्स, तो उसके बाद तो थोड़ा बहुत ये स्टॉक यहाँ पे रुक जाएगा। सो अच्छी बात है ये थोड़ा सा अगर नीचे भी आ जाए तो। देखिए कोई भी कंपनी एक महीने में एक साल में करोड़ मतलब मल्टी बैगर ऑलरेडी है, बट जो सुपर मल्टी बैगर की हम लोग बात करें जैसे कि एस आर एफ, एसआरएफ की हम लोगों ने बात की थी ना, कितना वो 2000 का था, 10,000 एक दिन में थोड़ी गया। दीपक नाइट्रेट दो सौ, ढाई सौ, डेढ़ सौ रुपये पे हम लोगों ने देखा तो वो आज कहाँ पे है। तो ये टाइम लगता है दोस्तों इसके लिए, ये सारे अपर सर्किट लोअर सर्किट का खेल चलता रहेगा। यहाँ पे अगर ये कंपनी है तो मुझे ऐसा लगता है कि लॉस में, लॉस में तो कोई होगा ही नहीं। अभी हम लोगों ने इसमें निवेश किया था, मेरे खुद के ही रिटर्न्स लगभग 100% को टच किए थे। हाँ, अभी ये गिरावट के बाद तो 90 तक यहाँ पे आए रहेंगे। सो ये आ जाएगा नीचे थोड़ा सा। आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कोई भी स्टॉक की जर्नी ऊपर नहीं रहती है, स्टॉक की जर्नी हमेशा ऐसे तेज़ी रहेगी, देन ये नीचे आएगा, फिर थोड़ा सा टाइम यहाँ पे करेगा, देन वापस तेज़ी यहाँ पे दिखा सकता है। डिपेंड करता है कंपनी के नंबर कैसे रहेंगे। सो यहाँ पे अब जैसे मैंने कहा है, आप लोग चाहो तो यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हो, एग्जिट लेना है तो आप लोग यहाँ पे ले सकते हो, आपकी मर्जी। अभी लोअर सर्किट है, ए एम ओ ऑर्डर डाल के रख लेना जो एग्जिट लेना चाहते हैं। यहाँ पे अगर मिल गया एग्जीक्यूट हो गया, अगर कोई यहाँ पे अपर सर मतलब लोअर सर्किट में भी अगर कोई बाइंग करने वाला रहेगा तो उसके अगेंस्ट शायद से आप लोगों को स्टॉक यहाँ पे सेल भी हो जाए। बट पैनिक की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि कंपनी का बिजनेस अच्छा है दोस्तों। अगेन कह रहा हूँ, जो स्टॉक अपर सर्किट में भागते हैं वो गिरते वक्त भी लोअर सर्किट में ही गिरेंगे। सो, इतना ही कहना चाहूँगा, आप चाहो तो यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हो, कंपनी खराब नहीं है। सो, आशा करता हूँ आप लोगों को जितने भी स्टॉक से रिलेटेड अपडेट थे वो पसंद आए होंगे, तो जरूर आप चाहो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।